हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल फिजियो मंत्र में और मैं हूं डॉक्टर मुस्तफ़ा, फिजियोथेरापिस्ट। दोस्तों, आज हमारी low back pain series का नाइन्थ एपिसोड है और इस एपिसोड में हम जानने वाले हैं slip disc की कुछ एक्सरसाइजेस। दोस्तों, पिछले एपिसोड यानी कि एपिसोड नंबर सिक्स, सेवन्थ और एट में हमने जानी थी बेसिक लेवल की एक्सरसाइजेस, मीडियम लेवल की एक्सरसाइजेस और हार्ड लेवल की एक्सरसाइजेस। और इस एपिसोड में भी हम जानने वाले हैं कुछ हार्ड एक्सरसाइजेस। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अगर पहली बार हमारा ये वीडियो देख रहे हो, हमारे चैनल पे पहली बार आए हुए हो, तो आपको एपिसोड नंबर सिक्स और सेवन की एक्सरसाइज पहले करनी चाहिए, क्योंकि वो बेसिक और मीडियम लेवल की एक्सरसाइजेस है। एपिसोड नंबर एट और आज की यानी कि एपिसोड नंबर नाइन की एक्सरसाइज है वो हार्ड है। अगर आप ये एक्सरसाइजेस पहले करोगे तो आपका पेन बढ़ सकता है। इसीलिए मेरी रिक्वेस्ट है आपसे कि आप लोगों को पहले सिक्स और सेवेंथ की करनी है, उसके बाद एट की और उसके बाद नाइन। दोस्तों, मैं लास्ट एपिसोड में बता चुका हूं कि ये एक्सरसाइजेस slip disc के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्सरसाइजेस है। प्लस ऐसा नहीं कि सिर्फ slip disc वाले करेंगे, ये कोई भी कर सकता है जिनको बैक पेन है या नहीं है, क्योंकि ये एक्सरसाइजेस आपके पूरी बैक के मसल को स्ट्रॉन्ग करेगी, जिससे आपको इन फ्यूचर जो बैक पेन होने वाला होगा, कोई स्ट्रेस है तो वो भी नहीं होगा। तो ये एक्सरसाइजेस बहुत ही बेस्ट है, प्लस आपके कोर मसल्स को भी ये स्ट्रॉन्ग कर देगी। तो मेरी सबसे रिक्वेस्ट है, अगर आप कोई भी एक्सरसाइज करते हो करो, मगर ये एक्सरसाइज आपके जिम रूटीन या आपके डेली एक्सरसाइज के जो रूटीन है उसमें ऐड जरूर करना, ठीक है दोस्तों। तो ये बात का आपको सबसे ज़्यादा ध्यान रखना है। तो चलिए सीखते हैं आज की एक्सरसाइजेस। तो दोस्तों, अब दिखा रहा हूँ हमारे आज के low back pain series के एपिसोड नंबर नाइन्थ की एक्सरसाइजेस। उसमें है फर्स्ट फर्स्ट एक्सरसाइज में आपको क्या करना है, पहले उल्टे लेट जाना है, ठीक है। दिखाता हूँ कैसे करना है। इस तरह से आपको उल्टे लेट जाना है। उसके बाद आपको आपके दोनों हाथ को नीचे रख देना है, इस तरह से ऐसे नीचे कर देना है। ये एक्सरसाइज जो अभी दिखा रहा हूँ वो आप दो दिन तक करोगे, दिन में दो बार, पाँच सेकंड का होल्ड और फाइव रिपीटेशन के साथ। ऐसे चेस्ट से अप होना है, हाथ को ऊपर उठा लेना है और टेन सेकेंड का या फाइव सेकेंड का हम होल्ड करेंगे। One two three four five, फिर दोनों को एक साथ नीचे रखेंगे। ये एक बार हुआ, ऐसा आपको पांच बार करना है दो दिन तक, ठीक है। उस वो दो दिन के बाद आपको ये एक्सरसाइज पांच बार तो करनी ही है, उसके बाद थोड़ा मॉडिफाइड करके ये एक्सरसाइज करेंगे, जैसे कि हम ये दोनों हाथ को नीचे से उठा के ऊपर रख देंगे ऐसे, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, दोनों हाथ को सामने की तरफ उठाना है और आगे चेस्ट से और सर से ऊपर उठना है ऐसे। दोनों हाथ को सीधा कर दिया, सर नीचे है, दोनों हाथ को उठाना है और सर को भी उठाना है इस तरह से। One two three four five, five second के होल्ड के बाद हम रिलैक्स हो जाएंगे, ठीक है।
ये एक हुआ, ऐसा आपको पाँच करना है। ठीक है दोस्तों, फर्स्ट टू डेज़ के लिए आपको ऐसे करनी है क्योंकि ये थोड़ी इजी एक्सरसाइज है। उसके बाद आपको दो दिन के बाद ये नीचे हाथ वाली एक्सरसाइज तो करनी ही है पाँच बार, मगर ये हाथ को ऊपर ले लेना ऐसे और उसको ये फिर से पाँच बार करेंगे। ठीक है, तो दो दिन के बाद ये एक्सरसाइज आपको टेन टाइम करनी है। अगर ये एक्सरसाइज करने से पेन बढ़ता है तो आपको ये एक्सरसाइज बंद कर देनी है। ठीक है दोस्तों, अगर आपको लगता है कि ये एक्सरसाइज हम मैं ऐसे करता हूँ या करती हूँ तो पेन नहीं होता है, मगर ऐसे करने से पेन बढ़ता है, तो आप ये वाली एक्सरसाइज बंद कर दोगे। तो आपको क्या करना है, सिर्फ आपको ये नीचे हाथ करके उठने वाली एक्सरसाइज करनी है। तो ये थी हमारी फर्स्ट एक्सरसाइज। ठीक है, अब दिखा रहा हूँ एपिसोड नंबर नाइन्थ की सेकंड एक्सरसाइज। उसमें क्या करना है, दोनों हाथ को आप ऐसे रख दोगे, ठीक है, हेड को दोनों हाथ के ऊपर इसमें रख दोगे। ठीक है, उसके बाद आप दोनों पैर को एक साथ उठाओगे नी से स्ट्रेट रख के। कैसे, ऐसे, one two three four five, relax. ये एक्सरसाइज भी सेम पांच बार करनी है और ऊपर उठाने के बाद आपको फाइव सेकेंड का रेस्ट लेना है। ठीक है, ये बात का आपको ध्यान रखना है। दूसरा, पेन बढ़ता है तो एक्सरसाइज बंद कर दोगे, ठीक है, क्योंकि ये हैवी एक्सरसाइज है। पहले तो आपसे ये होगी ही नहीं, दोनों पैर एक साथ ऊपर ऐसे होंगे ही नहीं, मगर फिर भी आपको ट्राई करना है। अगर सिर्फ आप इतना भी कर लोगे तो भी चलेगा, सिर्फ कॉन्ट्रैक्शन जैसे मसल टाइट करोगे उठाने के लिए ट्राई करोगे तो भी चलेगा। जरूरी नहीं कि आपको पैर पूरे पैर से उठा लेना है, नहीं उठेंगे तो भी कोई बात नहीं। ठीक है दोस्तों, सिर्फ आपको ट्राई करना है। आप ट्राई करोगे उसमें भी आपके मसल में स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी। ठीक है, फिर धीरे धीरे वो पैर दोनों एक साथ उठने लगेंगे। तो ये बात का आपको ध्यान रखना है, बहुत जोर जबरदस्ती या झटकी मूवमेंट से एक्सरसाइज नहीं करनी है, वरना आपका पेन बढ़ सकता है। ठीक है दोस्तों, तो ये थी हमारी आज की सेकेंड एक्सरसाइज। अब दिखा रहा हूँ हमारे नाइन्थ एपिसोड की थर्ड एक्सरसाइज। ये एक्सरसाइज आगे की दो एक्सरसाइज से थोड़ी टफ रहेगी, ठीक है, इसीलिए आपको ये एक्सरसाइज अगर आप कर पा रहे हो तो ही करनी है, अगर नहीं कर पा रहे हो तो कोई बात नहीं, आप ये एपिसोड की फर्स्ट और सेकंड करोगे तो भी चलेगा। ठीक है दोस्तों, तो दिखा रहा हूँ अब आज के एपिसोड की थर्ड एक्सरसाइज। उसमें आपको क्या करना है, जैसे हमने फर्स्ट एक्सरसाइज की थी, सेकंड एक्सरसाइज की थी, फर्स्ट में हाथ और चेस्ट ऊपर की थी, सेकंड में दोनों पैर को ऊपर किया था। थर्ड एक्सरसाइज में ये दोनों को एक साथ करना है। डिफ़िकल्ट तो है ही, मगर आपके मसल में पावर होगा तो डेफिनेटली आप कर पाओगे। अगर नहीं होगा, सिर्फ आप ट्राई करोगे फिर भी मसल्स में पावर बढ़ेगा और धीरे धीरे आप एक वीक या दस दिन में आप ये एक्सरसाइज कर पाओगे। ठीक है दोस्तों, तो ये एक्सरसाइज के लिए आपको सिर्फ सेम पोजीशन उल्टे लेटना है। उसके बाद आपके दोनों हाथों की पोजीशन इस तरह से रख देनी है, फिर आगे से खड़े होना है और दोनों पैर को ऊपर उठाने को ट्राई करना है। One two three four five.
ये एक्सरसाइज आपको दिन में दो बार फाइव रिपीटेशन के साथ और फाइव सेकेंड होल्ड के साथ करनी है। दो दिन करने के बाद अगर आप ये एक्सरसाइज अच्छे से कर लेते हो, ठीक है, ध्यान रखना, ये मेरी बात को अच्छे से सुनना, अगर ये एक्सरसाइज आप दो दिन तक अच्छे से कर लेते हो, ये हाथ नीचे रखने वाली, उसके बाद आपको इस एक्सरसाइज में थोड़ा मॉडिफिकेशन करना है। कैसे करेंगे? उसमें आपको दोनों हाथ को सामने ले लेना है इस तरह से, और फिर पैरों को ऊपर करके उठना है। ये डिफिकल्ट है मगर हो जाएगी। One two three four five, okay, five second का होल्ड रखेंगे दिन में दो बार। ये एक्सरसाइज भी आपको कंटिन्यू करनी है आगे की एक्सरसाइज के साथ, ठीक है दोस्तों। तो ये थी हमारी थर्ड एक्सरसाइज एपिसोड नंबर नाइन्थ की। I hope आपको सारी एक्सरसाइज समझ में आई होगी। अब दिखा रहा हूँ हमारे नाइन्थ एपिसोड की फोर्थ एक्सरसाइज। इसमें आपको सीधे लेट जाना है इस तरह से, उसके बाद दोनों नीज को बेंड करना है, वहां तक बेंड करेंगे जहां तक आपके हाथ टच कर लेंगे हील को, इस यहाँ पर, ठीक है दोस्तों। तो जहां पर हमारे हाथ टच करेंगे वहां पर हम दोनों नीज को बेंड करेंगे, ठीक है। उसके बाद आपको बॉडी को ऊपर की तरफ उठाना है ऐसे, वन टू थ्री फोर फाइव, धीरे से छोड़ देना है, relax. Again one two three four five, relax. ये एक्सरसाइज भी आपको पांच बार करनी है, दिन में दो बार, फाइव सेकेंड के होल्ड के साथ करनी है, ठीक है दोस्तों। तो ये थी हमारी आज की एपिसोड नंबर नाइन्थ की चार एक्सरसाइजेस। दोस्तों मैंने आपको लास्ट एपिसोड यानी कि एपिसोड नंबर एट में बताया था कि आपको एपिसोड नंबर सिक्स और सेवेंथ की एक्सरसाइजेस दस दस बार कर देनी है, टेन रिपीटेशन और टेन सेकेंड का होल्ड कर देना है, ठीक है। आज से आपको एपिसोड नंबर सिक्स, सेवेंथ और एट की एक्सरसाइजेस दस दस बार कर देनी है, ठीक है। एपिसोड नंबर एट की एक्सरसाइज आप पांच बार करोगे तो चलेगा। अगर आपको लगता है कि पांच बार अच्छे से हो जाती है तो आप उसको सात बार या दस बार कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। गर्म पानी से सिकाई स्टार्ट कर देनी है आपको, प्लस वॉकिंग, साइकिलिंग और स्विमिंग भी आप अब स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो ये थी आज की हमारी वीडियो एपिसोड नंबर नाइन्थ की एक्सरसाइजेस पर। I hope आपको सारी एक्सरसाइजेस समझ में आई होगी। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई एक्सरसाइजेस के साथ, ठीक है। चलिए bye bye।
Thank you, keep watching, subscribe करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। Thank you.